Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों आज मैं आपके समक्ष लाया हूँ हिंदी प्रैक्टिस सेट चार को। इससे पहले हमने इसके तीन प्रैक्टिस सेट को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था, हुजवेरी के अनुसार फना का क्या अर्थ होता है? तो आपको बताना है कि जो हुजवेरी के अनुसार फना का अर्थ क्या होगा। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा, आपको कुछ समय सोचने के लिए देता हूँ, आपको बताइएगा कि क्या इसका सही उत्तर होना चाहिए। कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर आप हमारे साथ दे सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, फना का अर्थ हुजवेरी के अनुसार व्यक्ति के अस्तित्व, स्वरूप और गुण का विनाश है। क्या होगा? व्यक्ति के अस्तित्व, स्वरूप और गुण का विनाश, ये होता है हुजवेरी का अर्थ, ठीक है ना। डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है, रास पंचाध्याय किस छंद में लिखी गई है? तो आपके समक्ष कुछ विकल्प दिए गए हैं, उनका चयन कीजिए। रास पंचाध्याय किस छंद में लिखा गया है? बहुत ही चर्चित प्रश्न है दोस्तों ये। तो ये लिखा गया है रोला छंद में, ठीक है ना। और ये किसकी रचना है रास पंचाध्याय? तो ये हो जाएगी नंददास की रचना, ठीक है ना। सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। दोस्तों इस वीडियो के लाइक का टारगेट हम पचास रखेंगे, तो जितना जल्दी हो सके इस वीडियो के टारगेट को कंप्लीट कीजिएगा, ठीक है ना। अगर अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ भी जुड़ सकते हो, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। मैं नारी अपावन प्रभु जग पावन, रावण रिपुजन सुखदाई, राजीव विलोचन भव भय मोचन, पाही पाही सल नहीं आई। रामचरित मानस की उक्त चौपाई में व्यक्त विचार किस पात्र के हैं? तो यहाँ पर सबसे पहले आपको याद रखना होगा कि जो ये पंक्तियाँ हैं किसकी है, तो ये होंगी तुलसीदास की, और ये इन्होंने ये रामचरित मानस में कही थी। तो यहाँ पर बताना है कि रामचरित मानस में ये चौपाई किस पात्र के द्वारा व्यक्त की गई है। तो ये की गई थी अहल्या के द्वारा। यहाँ पर जो विकल्प ए है सही हो जाएगा, तीन का सही विकल्प ए हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है चार, इसमें पूछा गया है राम और सीता के विवाह के अवसर पर किस कवि ने मिथिला की स्त्रियों से गाली गीत गवाया है?
तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, तुलसीदास जी के द्वारा राम और सीता के विवाह के अवसर पर मिथिला की स्त्रियों से गारी गीत गवाया गया था। चार का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अच्युत चरण तरंगिनी शिव सिर मालती माल हरि ना बनायो सुरसरी कीजो इंदव भाल। क्या पंक्ति है? अच्युत चरण तरंगिनी शिव सिर मालती माल हरि ना बनायो सुरसरी कीजो इंदव भाल। इस दोहे के रचनाकार का नाम बताइए। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी, राम सहाय। ये दोहा राम सहाय के द्वारा कहा गया है। पांच का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। हाँ, वीडियो के अंत में बताइएगा आपके इस वीडियो में कितने प्रश्न सही हुए हैं और इसका लेवल आपको कैसा लगा है, हार्ड है या नॉर्मल है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित काव्य कृतियों में से कौन सी कृति प्रबंध काव्य नहीं है? तो यहाँ पर आपके समक्ष चार कृतियां दी गई है, इनमें से एक प्रबंध काव्य नहीं होगी, उसका नाम आपने बताना है। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी, सुजान हित प्रबंध। यह प्रबंध काव्य नहीं होगा, ठीक है ना। बाकी सभी रचनाएं प्रबंध काव्य होगी। इसमें चंडी चरित्र है, रामचरित है, सुजान चरित्र है, ये तीनों ही प्रबंध काव्य है। पर जो सुजान हित प्रबंध है ये प्रबंध काव्य ना होकर मुक्तक काव्य होगा, ठीक है, याद रखिएगा। क्या कौन सी रचना होगी ये? ये होगी मुक्तक रचना। तो छठे का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। है यहाँ पर सात, इसमें पूछा गया है, लिखन बैठी जाकी सभी गही गही गर्भ गरूर, भय ना केते जगत के चतुर चितेरे कूर। तो इस दोहे में सभी शब्द का अर्थ क्या होगा? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, चित्तर, ठीक है ना। सभी का अर्थ होगा चित्तर, जो चित्र में नायिका के समान होगा आगे ब्रैकेट के अंदर। सातवें का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठ, गीति संग्रह के रचनाकार का नाम बताइए। तो जो गीति संग्रह के रचनाकार हो जाएंगे तो ये हो जाएंगे रसनिधि। आठवें का सही विकल्प बी हो जाएगा। जो रसनिधि थे ये रीतिकालीन कवि के प्रमुख रचनाकारों में से एक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है नौ, शकुंतला नाटक किसकी रचना है? तो जो शकुंतला नाटक होगी ये रचना विकल्प सी निवास की मानी जाती है। नौवें का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दस, सूरसागर के पदों का भावानुसरण करते हुए किस कवि ने कृष्ण के जीवन का चित्रण किया है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा मंचित जी द्वारा। सूरसागर के पदों का भावानुसरण करते हुए मंचित जी ने कृष्ण के जीवन का चित्रण किया है। मंचित जी सही विकल्प होगा दस का सी सही।
अगला प्रश्न है यहाँ पर ग्यारह, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से जगन्नाथ दास रत्नाकर की कौन सी रचना नहीं होगी? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, भ्रमरदूत। जो भ्रमरदूत होगी ये रचना आपके सूरदास जी की होगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा काव्य संग्रह शमशेर बहादुर सिंह का नहीं है? तो सही विकल्प का चयन कीजिए। सही विकल्प बताइए कौन सा होगा? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा आज अभी आंखों से। तो जो ये काव्य संग्रह है ये शमशेर बहादुर सिंह का नहीं। अगला प्रश्न है, कहाँ हो ए हमारे प्राण प्यारे, किधर तुम छोड़कर हमको पधारे, बुढ़ापे में यह दुख भी देखना था, इसी को देखने को मैं बचा था।
होगा, ठीक।
ये काव्य पंक्तियां किस कवि की होंगी? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, प्रताप नारायण मिश्र। अगला प्रश्न है चौदह, फिर परियों के बच्चे से हम सुभग सीप के पंख पसारे, समुद्र पैरते शुचि ज्योत्सना में पकड़ इंद्र के कर सुकुमार। इन काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन होंगे? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर विकल्प ए, सुमित्रा नंदन पंत। अगला प्रश्न है पंद्रह, सबका निचोड़ लेकर तुम सुख से सुखे जीवन में, बरसों प्रभात हिमकन सा आंसू इस विश्व सदन में। उक्त काव्य पंक्तियों के रचयिता कौन होंगे? तो ये हो जाएंगे विकल्प बी, जयशंकर प्रसाद। तो जो ये काव्य पंक्तियां हैं आंसू काव्य संग्रह से ली गई हैं, ठीक है ना, इसको भी याद रखिएगा, यह भी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है सोलह, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी रचना सुमित्रानंदन पंत की नहीं होगी? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, युगपथ। बाकी अतिमा, उत्तरा, गीतगुंज ये तीनों ही रचनाएं सुमित्रानंदन पंत की होंगी। सोलह का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की है? तो जो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा तो वो होगा विकल्प डी, नीरजा। जो नीरजा है ये महादेवी वर्मा की रचना हो जाएगी, ठीक है। बाकी जो रचना है इसमें जो निशा निमंत्रण है ये बच्चन जी की रचना हो जाएगी, गीतिका निराला जी की रचना होगी और जो वीणा है ये पंत जी की रचना होगी। अगला प्रश्न है अठारह, इसमें पूछा गया है कहाँ जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी बहुत आगे की अपरिमित दूरियां हैं। कविता की ये पंक्तियां कुंवर नारायण की किस रचना से ली गई हैं? तो सबसे पहले तो याद रखिएगा, तो जो ये पंक्तियां हैं किसकी है? कुंवर नारायण की हैं और ये किस रचना से ली गई हैं? तो यहाँ पर उत्तर बताइएगा।
तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा सी, आत्मजयी। जो इनकी आत्मजयी रचना है इससे ये ली गई है, ठीक है ना। तो कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो आत्मजयी है किस प्रकार की रचना है, यह होगी दोस्तों खंडकाव्य, ठीक है। यहाँ पर अठारह का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है उन्नीस, चौपट चपेट और मयंक मंजरी नाटकों के लेखक कौन होंगे? तो ये हो जाएंगे किशोरीलाल गोस्वामी। उन्नीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है बीस, डॉक्टर गोपाल राय के अनुसार हिंदी में नॉवल के अर्थ में उपन्यास पद का प्रथम प्रयोग किसने किया? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। बीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पांडे बेचन शर्मा उग्र द्वारा रचित उपन्यास नहीं है। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प बी, दिल्ली का कलंक। ये इनकी उपन्यास रचना नहीं होगी, ठीक है ना। बाकी जो तीनों ही ये इनकी उपन्यास रचनाएं हैं, चंद हसीनों के खतूत, बुधवा की बेटी, दिल्ली का दलाल। अगला प्रश्न बाईस, कर्नट कबीलों के जीवन यथार्थ के विविध पक्षों पर आधारित उपन्यास है। तो ये हो जाएगा कब तक पुकारूं। बाईस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अरुण और मधुलिका किस कहानी के पात्र हैं? तो ये पात्र हो जाएंगे पुरस्कार कहानी की। तेईस का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। प्रश्न आपके लिए छोड़ देता हूँ, आपको बताना है कि जो पुरस्कार कहानी है इसके रचनाकार का नाम बताना है आपको। अगला प्रश्न है, भीष्म साहनी द्वारा रचित कहानी संग्रह नहीं है। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक ऐसी कहानी संग्रह है जो भीष्म साहनी की नहीं होगी। तो वो बताइए किसकी कहानी संग्रह है, कौन सी है वो? तो ये हो जाएगी विकल्प सी, काठ का सपना। जो काठ का सपना है ये भीष्म साहनी की कहानी संग्रह नहीं होगा, ठीक है। बाकी तीनों ही इनके कहानी संग्रह हैं। अगला प्रश्न है पच्चीस, आधुनिक ईरान की पृष्ठभूमि पर रक्त रंजित इस्लामी क्रांति का चित्रण किस उपन्यास
आधुनिक ईरान की पृष्ठभूमि पर रक्त रंजित इस्लामी क्रांति का चित्रण किस उपन्यास में किया गया है?
तो यहाँ पर इस प्रश्न पे मुझे थोड़ा सा संशय लग रहा है, जहाँ तक मुझे लगता है कि इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए होना चाहिए, ठीक है ना। बाकी आपको अगर इसका कंफर्म उत्तर आता है तो अवश्य बताइएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यह है प्रश्न संख्या छब्बीस, इसमें पूछा गया है जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित कहानी संग्रह नहीं है। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक ऐसा कहानी संग्रह है जो जैनेन्द्र जी द्वारा रचित नहीं है, तो उसका नाम बताइए कौन सा होगा वो। तो वो हो जाएगा विकल्प ए, इंसान के खंडहर, ठीक है ना।
बाकी जो तीन विकल्प हैं ये तीनों ही जैनेन्द्र कुमार के होंगे, ठीक है। नीलम देश की राजकन्या, पाजेब और वातायन। अगला प्रश्न है यहाँ पर सत्ताईस इसमें पूछा गया है, वैदिक सूक्तों के गरिमा में उद्गम से लेकर लोकगीतों के महासागर तक जिस अविच्छिन्न प्रवाह की उपलब्धि होती है उस भारतीय भावधारा में स्नातक हूँ। क्या है? वैदिक सूक्तों के गरिमामय उद्गम से लेकर लोकगीतों के महासागर तक जिस अविच्छिन्न प्रवाह की उपलब्धि होती है उस भारतीय भावधारा का मैं स्नातक हूँ। उपयुक्त विचार विद्यानिवास मिश्र ने अपने किस निबंध संग्रह की भूमिका में लिखे हैं? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा छितवन की छां। सत्ताईस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है अट्ठाईस, इसमें पूछा गया है अज्ञेय ने शेखर के संदर्भ में अपने किस निबंध में स्वीकार किया है कि ज्यों क्रिस्तोफ के अनवरत आत्मशोध और आत्म साक्षात्कार का जो चित्र रोला ने प्रस्तुत किया उससे कुछ अवश्य प्रेरणा मिली। तो यहाँ पर सही सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए अध्ययन, ठीक है। अट्ठाईस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनतीस, इसमें पूछा गया है आज इस पराजय की बेला में सिद्ध हुआ झूठी थी सारी अनिवार्यता, भविष्य की केवल कर्म सत्य है, मानव जो करता है इसी समय उसी में निहित है भविष्य युग युग का। तो जो ये कथन कहा गया है अंधा युग का, तो ये बताना है किस अंक से लिया गया है ये वाला कथन। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा कौरव नगरी से लिया गया कथन है ये वाला। उनतीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीस, समझदारी आने पर यौवन चला जाता है, जब तक माला गूंथी जाती है फूल कुमला जाते हैं। जयशंकर प्रसाद कृत जयचंद्र जयशंकर प्रसाद कृत चंद्रगुप्त नाटक का उक्त संवाद किस पात्र द्वारा बोला गया है? तो सबसे पहले तो याद रखिएगा ये जो पंक्ति है किस नाटक से ली गई है और किस रचनाकार की ये पंक्ति है, जयशंकर प्रसाद की ये पंक्ति हो जाएगी और चंद्रगुप्त नाटक से ये पंक्ति ली गई है और किसका संवाद है ये, तो ये हो जाएगा चाणक्य का संवाद, ठीक है ना। तीस का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है इकतीस, काव्य शोभाया कर्तारो धर्म गुणा, ये किस आचार्य की उक्ति होगी? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा बामन, इकतीस का सही बी विकल्प हो जाएगा, ठीक है ना। आगे है बत्तीस, जहाँ समानार्थक विशेषणों से प्रस्तुत के वर्णन द्वारा अप्रस्तुत का बोध कराया जाए वहां पर कौन सा अलंकार होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा समासोक्ति अलंकार। बत्तीस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है तैंतीस, मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ, ये किस आचार्य की उक्ति है?
तो ये उक्ति हो जाएगी हजारी प्रसाद द्विवेदी की। तैंतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आचार्य ने अलंकार को काव्य की आत्मा मानकर रस का महत्व गौण कर दिया था? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा भामह। चौंतीस का सही विकल्प ए। अगला प्रश्न है पैंतीस, जब वक्रोक्ति वक्ता की कंठ ध्वनि पर आश्रित होती है तब उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है काकू वक्रोक्ति, ठीक है ना। यहाँ पर पैंतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है छत्तीस, इनमें से कौन सा ग्रंथ आचार्य भामह का है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा काव्य अलंकार। छत्तीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है सैंतीस, इसमें पूछा गया है स्वाधीनता प्राप्ति के अवसर पर लिखी गई निम्नलिखित कविता किस कवि की है? कविता है मुक्त गगन है मुक्त पवन है मुक्त सांस गर्बीली, लांग सात लांबी सदी, सदियों को हुई श्रृंखला ढीली, टूटी नहीं की लगा अभी तक उपनिवेश का दाग, बोल तिरंगे तुझे उड़ाऊं या कि जगाऊं आग। तो ये पंक्तियां बतानी है किस कवि की हैं। तो ये पंक्तियां हो जाएंगी सोहनलाल द्विवेदी की। सैंतीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है अठतीस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन प्रपद्यवादी कवि नहीं है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी गिरिजा कुमार माथुर। जो प्रपद्यवादी कवि होंगे वे हैं नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार नरेश। तो इनके जो बात को नकेनवाद के नाम से भी जाना जाता है, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कविता तो कवि की आत्मा का आलोक है, उसके हृदय का रस है जो बाहर की वस्तु का अवलंब लेकर फूट पड़ती है। ये कथन किसका है? ये कथन हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर का। उनतालीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है चालीस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा नाटक प्रेमचंद के प्रसिद्ध उपन्यास पर आधारित है? तो ये हो जाएगा सूरदास। चालीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है इकतालीस, भक्तमाल में दिए गए रामानंद के प्रथम चार शिष्यों का सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पर सही विकल्प का चयन करना है क्रम के अनुसार। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा इकतालीस का तो वो हो जाएगा विकल्प बी, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर आएंगे अनंतानंद, ठीक है, उसके पश्चात आएंगे सुखानंद, फिर सु, फिर सुरसुरानंद और सबसे अंत में नरहरियानंद आएंगे, ठीक है। यहाँ पर जो विकल्प बी है बिल्कुल उचित हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार निम्नलिखित संप्रदायों का सही अनुक्रम क्या होगा? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी। सबसे पहले रुद्र संप्रदाय, उसके पश्चात श्री श्री संप्रदाय, फिर ब्रह्म संप्रदाय और सबसे अंत में सनकादि संप्रदाय। याद रखिएगा, डी सही विकल्प हो जाएगा बयालीस का। अगला प्रश्न है तैंतालीस, इसमें पूछा गया है कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित काव्यकृतियों का सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, सबसे पहले अंगदर्पण, फिर विरह बारिश, फिर व्यंग्यार्थ कौमुदी और सबसे अंत में मधुर प्रिया। तो इनके रचनाकार का नाम भी आपको बता देता हूँ, जो रीतिकाल की रचना है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो अंगदर्पण होगी ये रसलिन की रचना हो जाएगी, विरह बारिश बोधा की रचना हो जाएगी, व्यंग्यार्थ कौमुदी महताब शाही की रचना हो जाएगी और जो मधुर प्रिया है ये पजनेश की रचना हो जाएगी। यहाँ पर तैंतालीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम बताइए। तो चौवालीस का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी, सबसे पहले रश्मिरथी, फिर कनुप्रिया, फिर संशय की एक रात और सबसे अंत में द्रौपदी। जो रश्मि जो रश्मिरथी है ये दिनकर की रचना हो जाएगी, कनुप्रिया धर्मवीर भारती की रचना हो जाएगी, संशय की एक रात नरेश मेहता की रचना हो जाएगी और द्रौपदी नरेंद्र शर्मा की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर पैंतालीस, इसमें पूछा गया है रचनाकाल के अनुसार भारतेंदु हरिश्चंद्र की निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम बताइए। यहाँ पर जितनी भी रचनाएं दी गई है सभी भारतेंदु हरिश्चंद्र की है, ठीक है ना। इनका हमें क्रमबद्ध तरीके से मिलान करना है। तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा विकल्प सी, सबसे पहले भक्त सर्वस्व, फिर प्रेम तरंग, फिर सतसई श्रृंगार और सबसे अंत में मधु मुकुल। पैंतालीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। आगे है प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित प्रबंध काव्यों का सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, अर्थात सबसे पहले विष्णुप्रिया, फिर उर्वशी, फिर लोकायतन और सबसे अंत में आत्मजयी। तो चलिए इनके रचनाकार का नाम भी आपको बता देता हूँ। जो विष्णुप्रिया है ये मैथिली शरण गुप्त की रचना हो जाएगी, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर की रचना हो जाएगी, लोकायतन पंत जी की रचना हो जाएगी और आत्मजयी ये कुंवर नारायण की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न है, यहाँ पर जन्मकाल के आधार पर कवियों को अनुक्रम के अनुसार रखना है। तो चलिए रखते हैं। तो सही विकल्प यहाँ पर सैंतालीस का हो जाएगा विकल्प ए, सबसे पहले आएंगे राजकमल चौधरी, फिर श्रीकांत वर्मा, फिर केदारनाथ सिंह और सबसे अंत में धूमिल। तो इनका जन्म इस प्रकार से हो जाएगा, राजकमल चौधरी का 1920, श्रीकांत वर्मा का 1931, केदारनाथ सिंह का 1934 और धूमिल का 1936। यहाँ पर एक जो धूमिल है इनकी एक प्रसिद्ध कविता है, कौन सी है? संसद से सड़क तक, याद रखिएगा महत्वपूर्ण रचना है इनकी ये वाली।
आगे है, जन्मकाल की दृष्टि से निम्नलिखित निबंधकारों का सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पर जो 48 का सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा विकल्प ए। सबसे पहले आएंगे बाल मुकुंद गुप्त, फिर श्याम सुंदर दास, फिर सरदार पूर्ण सिंह और सबसे अंत में आएंगे गुलाब राय। बाल मुकुंद गुप्त का जन्मकाल होगा अठारह सौ पैंसठ, श्याम सुंदर दास का अठारह सौ पचहत्तर, पूर्ण सिंह का आएगा अठारह सौ इक्यासी और गुलाब राय का अठारह सौ अट्ठासी। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है ये वाला भी। अगला प्रश्न है उनचास, जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासकारों का सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी। सबसे पहले रांगेय राघव, फिर यशपाल, फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी और सबसे अंत में अज्ञेय। जो रांगेय राघव है इनका जन्म 1903 के आसपास, यशपाल का 1903, हजारी प्रसाद द्विवेदी इनका 1907 और अज्ञेय का 1911। आपके लिए एक प्रश्न और छोड़ देता हूं, आपने बताना है कि असाध्य वीणा किसकी रचना है।